किसी भी व्यक्ति का कैरेक्टर दीपक की रौशनी जैसा होता है, जो दूर दूर तक प्रकाश भैलाता है। उसकी समाज में निंदा होती है, अपमान होता है। पानम दुर्जन संसरगह, पत्याच विरहोटनम, स्वपनोन्य गेहेवा सश्च, नारी नाम दूशनानिशट, अर्थात मदिरापान करने वाली, दुष्ट पुरुशों का संग करने वाली, पती के साथ न रहने वाली, बिना किसी काम के इधर उधर विचरन करने वाली, असम उसे अपयश का सामना करना पड़ता है, मदिरापान करने वाली महिलाएं, परिवार और समाज में अपनी इज़्जत खो देती हैं, दुष्ट पुरुशों का संग करने वाली महिलाओं का पतन बहुत जल्दी हो जाता है, उनकी वजह से परिवार की अन्य महिलाओं को भी, समाज में बुरी नजरों से देखा जाता है, पती के साथ न रहने वाली महिलाओं और उनके बच्चों का भविश्य अंधकार में डूप सकता है, विवाह उपरांत पती के साथ रहने पर ही महिला को समाज में उचित मान समान प्राप्त होता है, बिना किसी काम के इधर- विचरन करने वाली महिला के चरित्र में दोश आ सकता है। विवाहित महिला ऐसा करे तो वो अपने ससुराल और मायके दोनों की इज़त को धूमिल करती है। असमय एवं देर तक सोने वाली महिलाएं अपने शरीर का तो नुकसान करती ही हैं। साथ ही पारिवारिक दायत्व ठीक से नहीं निभा पाती। इसलिए वो शारीरिक और मानसिक रूप से बीमार रहती हैं। पिता और पती ये दो घर ही महिलाओं के लिए उप्युक्त माने गए हैं। अपना घर छोड़ दूसरे के घर में रहने वाली महिला के चरित्र में दोश आ सकता है। किसी दूसरे